RCB W versus DEL W Dream11 team, यानी Royal Challengers Bangalore women versus Delhi Capital women dream11 team. इस मैच के अंदर टीम बना रहे हो ना, तो इस वीडियो को पूरा याद से देख लीजिएगा। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Royal Challengers women versus Delhi Capitals women's के बीच होने वाले वुमेन प्रीमियर लीग के मैच नंबर दो के बारे में, जो कि खेला जाएगा ब्रबोर्न स्टेडियम Mumbai के ग्राउंड के ऊपर पांच मार्च को दोपहर को तीन बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा इंडियन टाइम के अनुसार। सबसे पहली बात दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया ना तो ज्वाइन कर लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। 54,000 बंदों ने ऑलरेडी ज्वाइन कर रखा है और रोज अच्छी टीम पाते हैं और अच्छी विनिंग भी करते हैं। तो सबसे पहले तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक पे क्लिक कीजिए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। वहीं दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये लाल वाला बटन दबा दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं वेन्यू स्टेट्स क्या कहता है और इसके बेसिस पे पिच का क्या हाल रह सकता है। देखो दोस्तों आपको पता है कि ये वाला मैच खेला जाएगा ब्रबोर्न स्टेडियम Mumbai के ग्राउंड के ऊपर। और दोस्तों इस ग्राउंड की बात करें ना तो इस ग्राउंड के ऊपर वुमेन इंटरनेशनल क्रिकेट के अब तक दस मैच खेले गए हैं, जिसमें पहले बैटिंग करने वाली टीम ने पांच और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने पांच मैच जीते हैं। और दोस्तों इन दस मैचों के अंदर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ पैंसठ रन देखने को मिला है। यानी दोस्तों दस मैचों के अंदर एवरेज स्कोर एक सौ पैंसठ रन है, तो कहीं ना कहीं आपको एक बैलेंस पिच देखने को मिल सकती है जो कि थोड़ा बहुत बैट्समैन को भी एक्स्ट्रा फेवर कर सकती है। बाकी दोस्तों ये ग्राउंड थोड़ा स्मॉल है साइज के अंदर, तो यहाँ पे हिट लगाना भी थोड़ा आसान रह सकता है। लेकिन दोस्तों सबसे इंटरेस्टिंग चीज पता है क्या इस ग्राउंड की, इस ग्राउंड पे खेले गए लास्ट के तीन टी ट्वेंटी मैच जो दोस्तों खेले गए थे इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच, जब रिसेंटली ऑस्ट्रेलिया की टीम इंडिया आई थी। उन मैचों के अगर हम रिकॉर्ड की बात करें तो पहले मैच में ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ बहत्तर रन बनाए आठ विकेट पे, इंडिया एक सौ इक्यावन बना पाई सात विकेट पे, ऑस्ट्रेलिया इक्कीस रन से मैच जीत गई। दोनों इनिंग को मिला के फास्ट बॉलर को आठ विकेट और स्पिनर को छह विकेट। और उस मैच में दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की तरफ से अलीसे पेरी ने पिछहत्तर रन बनाए थे, जो कि इस मैच के अंदर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर वुमेन की तरफ से खेलने वाली है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे रेणुका सिंह ठाकुर को दो विकेट मिले थे। उसके बाद दोस्तों ये भी आरसीबी की तरफ से खेलेगी, शेफाली वर्मा ने बावन रन बनाए थे जो कि दिल्ली की तरफ से खेलेगी, और मेगन स्कट को एक विकेट मिला था जो कि दिल्ली की तरफ से खेलने वाली है। दूसरे मैच के अंदर ऑस्ट्रेलिया की टीम ने फिर से पहले बैटिंग की, एक सौ अट्ठासी रन बनाए तीन विकेट पे, इंडिया चेज करते हुए एक सौ इक्यासी रन बना पाई थी पांच विकेट पे, और वो मैच ऑस्ट्रेलिया सात रन से जीत गई थी। उस मैच में दोनों इनिंग को मिला के दो विकेट फास्ट बॉलर को मिले थे और छह विकेट स्पिनर को मिले थे। उस मैच में दोस्तों फिर से अलीसे पेरी ने बेहतर रन बनाए थे, जो कि यहाँ पे फिर से मैं आपको बता दूं कि बेंगलोर की तरफ से खेलेगी। राधा यादव को एक विकेट मिला था, शेफाली वर्मा बीस रन बनाए थे, जमाइमा रोड्रिग्ज आठ रन बनाए थे और ऋचा घोष ने चालीस रन बनाए थे। तीसरे मैच के अंदर ऑस्ट्रेलिया की टीम ने फिर से पहले बैटिंग की, एक सौ छियानवे रन बनाए चार विकेट पे, इंडिया एक सौ बयालीस पे ऑल आउट हो गई, ऑस्ट्रेलिया मैच चौवन रन से जीत गई। उस मैच में दोस्तों फास्ट वर्सेस स्पिन की बात करें तो सात विकेट फास्ट बॉलर को, छह विकेट स्पिनर को। उस मैच में दोस्तों अगर हम बात करें तो फिर से अलीसे पेरी अट्ठारह, ए गार्डनर छियासठ रन, हालांकि ए गार्डनर इन दोनों यानी बेंगलोर और दिल्ली की टीम से नहीं है। शेफाली वर्मा तेरह रन एक विकेट और ऋचा घोष ने दस रन बनाए थे। अब देखो दोस्तों लास्ट के तीनों के तीनों मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं, India Australia, India Australia, India Australia.
एक चीज तो आपको पता चली। दूसरी बात, तीनों मैचों के अंदर जो प्लेयर dream11 के ऊपर कैप्टन रहे ना, वो रहे हैं ऑलमोस्ट बैट्समैन। पहले मैच में एलिसा पेरी, दूसरे मैच में एलिसा पेरी और तीसरे मैच में ए गार्डनर कैप्टन रही थी, लेकिन इसने भी छियासठ रन बनाए थे। और तीसरी सबसे बड़ी बात, तीनों मैचों के अंदर विकेट फॉल अच्छा देखने को मिला है। पहले मैच में पंद्रह, दूसरे मैच में आठ, तीसरे मैच में चौदह। और यहाँ पे फास्ट बॉलर और स्पिनर को लगभग लगभग इक्वल ही विकेट मिले, यानी अपना सिनेरियो क्लियर होता है कि यहाँ की पिच आपको एक बैलेंस पिच देखने को मिल सकती है। फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम को थोड़ी एडवांटेज रह सकती है और सेकंड इनिंग के अंदर पिच थोड़ा स्लो हो सकती है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। इस चीज़ को मैं आपके लिए एक बार फिर से समराइज कर देता हूँ। देखो दोस्तों, तीन मैच खेले गए, तीनों के तीनों पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। वहीं दोस्तों लास्ट के तीन मैचों के अंदर जो प्लेयर कैप्टन बना है वो बैट्समैन बना है और खासकर पहले बैटिंग करने वाली टीम का बैट्समैन बना है। उसका दोस्तों वेन्यू के अंदर फास्ट बॉलर और स्पिनर दोनों को विकेट मिले हैं। और दोस्तों इस वेन्यू के अंदर स्टार्टिंग में पावर प्ले के अंदर आपको स्विंग भी देखने को मिल सकती है। अब दोस्तों इस वेन्यू स्टेट्स के बेसिस पे अगर हम बात करें टॉप प्लेयर कौन से रह सकते हैं अपने, तो अलीसे पेरी का रिकॉर्ड इस ग्राउंड के ऊपर काफी अच्छा है। तीन मैच खेले जिनमें से दो में तो सत्तर प्लस का रन बनाया, तो ये प्लेयर तो काफी इंपॉर्टेंट रह सकती है। लेकिन दोस्तों अलीसे पेरी को एक प्लेयर से खतरा रह सकता है इस मैच में, वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। उसके बाद स्मृति मंधाना कमाल की बैट्समैन है, Richa Ghosh wicket keeper batsman है, अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर काफी अच्छा फोड़ के आई है। Marizanne Kapp right arm fast medium bowling कर लेती है और ये भी अच्छी प्लेयर है। और Shafali Verma right arm off break bowling कर लेती है और ओपनिंग करने आती है। यानी ये पांच प्लेयर मेरे हिसाब से इस मैच में टॉप पिक्स रह सकती हैं और इन पांच में से कम से कम चार प्लेयर तो पक्का ड्रीम टीम में आ भी सकते हैं। बाकी दोस्तों कुछ ऐसे डोमेस्टिक प्लेयर और इंटरनेशनल प्लेयर और भी है जो आपके लिए टीम बनाते समय अहम रोल योगदान प्ले कर सकते हैं, उनके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। अभी अगर हम पिच का बात करें नहीं तो आपको काफी हद तक एक बैलेंस पिच देखने को मिल सकती है जो कि बैट्समैन बॉलर दोनों को फेवर कर सकती है। हालांकि थोड़ा स्मॉल ग्राउंड है तो बैट्समैन को पहली इनिंग में थोड़ा ज्यादा एडवांटेज भी देखने को मिल सकता है। बाकी जो भी फाइनल पिच रिपोर्ट आएगी ना वो टेलीग्राम पे मिलेगी, क्योंकि दोस्तों ये है पिछले रिकॉर्ड के बेसिस पे पिच रिपोर्ट, फाइनल आएगी वो मिलेगी आपको टेलीग्राम पे। तो टेलीग्राम चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, बल्लेबाजी ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। अभी डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड करोगे तो पचास रुपए का बोनस मिलेगा, जिसका हंड्रेड परसेंट यूज करके दो लाख रुपए वाली मेगा लीग बिल्कुल फ्री में खेल सकते हो। वहीं दोस्तों बल्लेबाजी के ऊपर आपको पच्चीस हजार रुपए का फ्री गिव अवे भी मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों बल्लेबाजी आपके लिए लेकर एक कमाल के डिपॉजिट ऑफर, जिसमें अगर आप बल्लेबाजी के ऊपर तीन हजार रुपए डिपॉजिट करते हो और M A R ninety nine coupon code use करते हो तो आपको निन्यानवे रुपए वाली मेगा लीग के अंदर एक फ्री टिकट मिलेगी। ऐसे ही दोस्तों आपके लिए आठ सौ रुपए का डिपॉजिट ऑफर है, तीन सौ रुपए का डिपॉजिट ऑफर है, आप स्क्रीन पे देख सकते हो। और दोस्तों बल्लेबाजी के ऊपर सबसे बड़ा फीचर है बल्लेबाजी का प्रिडिक्टर ओपिनियन ट्रेडिंग, जिसके अंदर आप यस और नो में आंसर देके पैसे कमा सकते हो। बहुत ही आसान है, आपको मैच के अंदर कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिसमें आपको यस और नो में क्वांटिटी ट्रेड करनी है और अगर आपका अनुमान सही हुआ तो आप पैसे कमा सकते हो। जैसे दोस्तों यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि इस मैच के अंदर जो टीम पहले बैटिंग करेगी वो पहले ओवर में सात रन या उससे ज्यादा रन स्कोर करेगी, तो सात रन बना तो आसानी काम मेरे हिसाब से यस पे मैं यहाँ पे क्वांटिटी ट्रेड करने वाला हूँ। ऐसे ही आपको बहुत बहुत से क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। और दोस्तों अगर आप रेगुलर Ballebaazi के ऊपर खेलोगे ना तो यहाँ पे आपके लेवल इंक्रीज होंगे। और दोस्तों अगर आप यहाँ पे लेवल ज़्यादा इंक्रीज करते हो ना तो आप महिंद्रा थार जीत सकते हो, बाइक जीत सकते हो, बैंकॉक का ट्रिप जीत सकते हो, लद्दाख का ट्रिप जीत सकते हो। तो कमाल की ऐप है, ज़्यादा मत सोचो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक दिया है, लिंक पे क्लिक करो, Ballebaazi ऐप डाउनलोड करो, खेलना स्टार्ट करो। अब देखो दोस्तों हम Royal Challengers Bangalore की वुमेन है, इनका पूरा स्क्वाड देख लेते हैं और इनके प्लेयरों का पिछला रिकॉर्ड देख लेते हैं। हालांकि दोस्तों मैं आपको एक एक प्लेयर में ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। अभी के लिए दोस्तों आप देख रहे हो Smriti Mandhana left handed batsman है। लास्ट के पांच मैचेस की बात करें तो दस, बावन, सतासी, दो रन बनाए, ठीक ठाक फॉर्म में चल रही है। सोफी डिवाइन दोस्तों न्यूजीलैंड की प्लेयर है और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में फ्लॉप थी, तो लास्ट के पांच मैचों में चौदह, जीरो, सोलह, जीरो, तीन, लेकिन ये player right arm medium bowling भी कर सकती है। ऐसे ही दोस्तों Heather Knight, Ellyse Perry, Richa Ghosh, Kanika Ojha, Asha Sobhana, Indrani Roy, सबका रिकॉर्ड मैंने लिखा हुआ आप देख सकते हो। यहाँ पे आर एच बी मतलब राइट हैंड बैट्समैन है, एल एच बी मतलब लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, आर ए एम मतलब राइट आर्म मीडियम है, ओ बी मतलब ऑफ ब्रेक बॉलर है और लेफ्ट लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स मतलब एल ओ डी है। तो ये आप समझ सकते हो अगर आप वीडियो में स्क्रीनशॉट ले रहे हो तो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक दो कुछ डोमेस्टिक प्लेयर के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहला नाम है Poonam Nana Sahib, right handed batsman है, right arm leg break spinner कर बॉलिंग कर लेती है। रिसेंटली डोमेस्टिक ओडीआई मैच खेल के आई है, इक्यानवे रन जीरो विकेट, दस रन दो विकेट, उनतालीस उनतीस रन तीन विकेट, बत्तीस रन तीन विकेट, काफी कमाल की फॉर्म में चल रही है। खेलेगी तो ग्रैंड लीग के अंदर डिफरेंस क्रिएटर रह सकती है। उसके बाद दूसरा नाम है Sana Panwar, left arm orthodox spinner है। लास्ट की अगर हम बात करें पांच मैचों के अंदर तो एक विकेट, तीन विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट और एक विकेट। ये दो प्लेयर में से जो भी खेलेगा वो मेरे हिसाब से ग्रैंड लीग के अंदर कुछ डिफरेंस क्रिएटर रह सकता है। बाकी दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे हैदर नाइट काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड कैरी करती है, बत्तीस, चौदह, अट्ठाईस, चार, इकतीस लास्ट के पांच मैचों में। अलीसे पेरी का आपको पता ही है, बॉलिंग बैटिंग दोनों कर सकती है। रिचा घोष का भी आपको पता है, विकेट कीपिंग करती है, अभी तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में काफ़ी कमाल का फोड़ के आई है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ प्लेयर है जैसे एरिन बर्न अगर खेलती है ना तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकती है, right hand batsman off break bowling कर लेती है। और दोस्तों चौहत्तर, पंद्रह, तेईस रन एक विकेट, सतासी रन दस विकेट, लास्ट के ओडीआई मैच खेल के ये डोमेस्टिक के अंदर काफ़ी अच्छी रिकॉर्ड कैरी करती है। बाकी दोस्तों अगर आप देखना चाहो तो आप पॉज करके हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देख सकते हो, तो आप चाहो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बेंगलोर की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या रह सकती है विद बैटिंग ऑर्डर। देखो दोस्तों बेंगलोर की तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए दिख सकती है स्मृति मंधाना और उनके साथ आ सकती है सोफी डिवाइन। हालांकि दोस्तों सोफी डिवाइन है वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर इतना खास परफॉर्म नहीं कर पाई थी, तो यहाँ पे एक चेंज मेरे को पॉसिबल लग रहा है कि स्मृति मंधाना के साथ अलीसे पेरी ओपनिंग करने आ सकती है या ऋचा घोष को भी प्रमोट किया जा सकता है। तो ये देखने वाली बात होगी, ये चीज़ मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा। तीन नंबर बैटिंग करने आ सकती है हैदर नाइट, यानी ये तीन प्लेयर टॉप ऑर्डर के देखने को मिल सकते हैं। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो अलीसे पेरी, ऋचा घोष, इंद्राणी रॉय, कनिका ओझा या आशा शोभना में से कोई एक खेल सकती है। और उसके बाद बॉलिंग की बात करें तो पूनम नाना साहेब, मेगन स्कट, प्रीति बोस और साना पनवार में से कोई एक खेल सकती है और रेणुका सिंह ठाकुर। अब देखो दोस्तों अगर इनका बॉलिंग को हम थोड़ा डिकोड करें ना तो मेगन स्कट अपने पूरे चार ओवर की बॉलिंग करेगी, उसके बाद रेणुका सिंह ठाकुर अपने पूरे चार ओवर की बॉलिंग करेगी, आठ ओवर तो ये हो गए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अलीसे पेरी दो ओवर की बॉलिंग तो कर सकती है, यानी दस ओवर तो यहाँ से पूरी हो गई। बचे दोस्तों दस ओवर, उसमें दोस्तों अगर पूनम नाना साहिब खेलेगी ना तो ये प्लेयर अपने पूरे चार ओवर की बॉलिंग करेगी। डोमेस्टिक में मैंने आपको अभी रिकॉर्ड दिखाया इसका, इक्यानवे रन जीरो विकेट, दस रन दो विकेट, उनतीस रन तीन विकेट, बत्तीस रन तीन विकेट, काफी अच्छा परफॉर्मेंस देके आई है। उसके बाद दोस्तों अगर साना पनवार खेलेगी ना तो ये भी अपने पूरे चार ओवर की बॉलिंग कर सकती है। इसका भी डोमेस्टिक रिकॉर्ड देख लो, एक रन तीन विकेट, जीरो दो एक विकेट। या फिर दोस्तों यहाँ पे साना पनवार की जगह प्रीति बोस खेल सकती है। ये भी दोस्तों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, लेकिन प्रीति बोस का रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं है। जैसे दोस्तों प्रीति बोस की बात करें तो जीरो दो जीरो जीरो लास्ट के चार मैचों के अंदर, लेकिन दोनों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है। हालांकि साना पनवार का रिकॉर्ड थोड़ा अच्छा है, तो ये प्लेयर थोड़ी इंपॉर्टेंट रह सकती है। उसके बाद दोस्तों कनिका आहूजा है, ये प्लेयर भी दो से तीन ओवर की बॉलिंग कर सकती है अगर खेलती है तो। इसका अगर मैं आपको रिकॉर्ड की बात करूं तो लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, ऑफ ब्रेक बॉलिंग कर लेती है। लास्ट के पांच मैचों में तेरह रन दो विकेट, सत्रह रन दो विकेट, सोलह रन जीरो विकेट, नो बैटिंग एक विकेट, यानी विकेट तो ऑलमोस्ट हर मैच में निकाले और बैटिंग से भी कमाल कर सकती है। यानी दोस्तों ये इनका बॉलिंग सिनेरियो रह सकता है, जिसमें अगर हम सेफर बॉलिंग की बात करें तो मेगन स्कट बिल्कुल फिक्स है, सेफ है। रेणुका सिंह ठाकुर एक विकेट तो ले ही लेगी, अलीसे पेरी सेफ दिख रही है, यानी तीन तो ये हो गए। उसके बाद अगर आप एक और डिफरेंशियल प्लेयर चूज करो तो आप पूनम नाना साहिब और साना पनवार को ले सकते हो, या फिर आप कनिका आहूजा के साथ जा सकते हो। अब देखो दोस्तों हमने बॉलिंग का थोड़ा इनका देख लिया, बैटिंग की अगर हम बात करें तो स्मृति मंधाना दोस्तों आपको पता है कमाल की बैट्समैन है। उसका दोस्तों सोफी डिवाइन है, इस प्लेयर का सिलेक्शन कम होगा, लेकिन दोस्तों इस प्लेयर के खेलने के चांस बढ़ सकते हैं। उसका एक रीजन मैं आपको बताता हूं कि जो आरसीबी की वुमेन की जो कोच है ना वो है न्यूजीलैंड प्लेयर, यानी न्यूजीलैंड का जो रिटायर्ड प्लेयर है वो है, है? और सोफी डिवाइन है ये भी है न्यूजीलैंड की, तो अपनी कंट्री की टीम को प्लेयर को थोड़ा बहुत फेवर मिलेगा, तो इसको हो सकता है फिर से टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करने का मौका दे दीजिए। हालांकि दोस्तों जो आरसीबी का कोच है उन्होंने रिसेंटली इंटरव्यू में ये कहा था कि हम हमारे जो छह ओवरसीज प्लेयर है ना उनको हर एक मैच में रोटेट करेंगे। यानी ये है कि इस मैच में अगर Sophie Devine, Heather Knight, Ellyse Perry और मेगन स्कट ये चार खेलेगी ना तो अगले मैच में एरिन ब्राउन और डेनविन निनाकर्क में किसी एक को मौका दिया जाएगा, क्योंकि वो बोल रहे कि हम हर एक मैच में रोटेट करेंगे क्योंकि उनको अगले छः दिनों के अंदर आरसीबी को चार मैच खेलने हैं, वो नहीं चाहते कि उनके प्लेयर थक जाएं, कुछ हो जाए, वैसा भी उन्होंने सोचा होगा। दोस्तों हाई चांस तो ये लग रहे हैं कि Sophie Devine, Heather Knight, Ellyse Perry और मेगन स्कट इनकी चार ओवरसीज प्लेयर रहने वाली है, लेकिन अगर एरिन बर्न खेलती है तो ये प्लेयर थोड़ी इंपॉर्टेंट रह सकती है, डेन क्रैक को भी मौका मिल सकता है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे क्या है कि स्मृति मंधाना का आपको बैटिंग सेक्शन में पता है काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। उसके बाद दोस्तों आपको बता दूं हैदर नाइट ये जो प्लेयर है ना, ये प्लेयर बैटिंग से काफी अच्छा कमाल कर सकती है, खासकर अगर तीन नंबर बैटिंग करने आती है तो, क्योंकि दोस्तों इंग्लैंड वुमेन की कप्तान भी है और चार नंबर पे बैटिंग करने आई थी पीछे वुमेन वर्ल्ड कप के अंदर। चार नंबर पे बैटिंग करते हुए इस प्लेयर ने काफी अच्छे रन स्कोर किए थे, बत्तीस रन, चौदह रन, अट्ठाईस रन, इकतीस रन आप देख सकते हो। तो ये प्लेयर थोड़ी इंपॉर्टेंट रह सकती है। उसका दोस्तों अलीसे पेरी का आपको पता ही है। इंद्राणी रॉय दोस्तों अगर डाउन द ऑर्डर बैटिंग करने आती है ना तो फिर रिस्की प्लेयर रह सकते हैं, अगर आप चाहो तो ले सकते हो, चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन थोड़ा रिस्की ऑप्शन रह सकता है। उसके बाद दोस्तों सोफी डिवाइन का मैं आपको फिर से बता दूं कि वुमेन वर्ल्ड कप के अंदर तो फ्लॉप थी, लेकिन दोस्तों प्लेयर काफी अच्छी है, एक दो ओवर की बॉलिंग भी करके भी दे सकती है। उसके बाद दोस्तों एक डोमेस्टिक प्लेयर के बारे में आपको और बता दूं, इसका नाम है श्रेयंका पाटिल। देखो दोस्तों इस प्लेयर का अगर रिसेंट रिकॉर्ड की बात करें तो एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, श्रेयंका पाटिल आप रिकॉर्ड देख सकते हो। तो ऐसे प्लेयर अगर खेलेगी तो ग्रैंड लीग के अंदर एक आधी टीम के अंदर आपके लिए डिफरेंस क्रिएटर रह सकती है। बाकी हाई चांस आपको यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी। अगर प्लेइंग इलेवन में कोई चेंज होगा तो वो चीज़ मैं आपको बाद में टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा।
अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या रह सकती है दिल्ली वुमेन की विद बैटिंग ऑर्डर। देखो दोस्तों प्रिडिक्टेड प्लेइंग इलेवन है, अगर कोई चेंज होगा तो टेलीग्राम पे अपडेट मिलने वाली है। दिल्ली वुमेन की तरफ से आपको ओपनिंग करते दिख सकती है शेफाली वर्मा और जेमाइमा रोड्रिग्यूज, और तीन नंबर बैटिंग करने आ सकती है मैग लेनिंग, यानी ये तीन प्लेयर टॉप ऑर्डर पे दिख सकते हैं। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो मैरीजेने कैप, अलाइस कैप्सी, तान्या भाटिया और जेस जोनासन। और बॉलिंग की बात करें तो जेस जोनासन बॉलिंग करेगी, अरुंधति रेड्डी और मीनू मानी में से कोई एक खेल सकती है, राधा यादव, शिखा पांडे, पूनम यादव और तारा नोरिस में से कोई एक खेल सकती है। अब देखो दोस्तों इनकी बैटिंग ऑर्डर में क्या चेंज हो सकता है। शेफाली वर्मा तो ओपनर है ही, इनके साथ दोस्तों जमाइमा रोड्रिग्यूज आ सकती है, या फिर दोस्तों यहाँ पे अलाइस कैप्सी को भी ओपनिंग करने भेज दिया जा सकता है। एक चेंज तो ये हो सकता है। दूसरा दोस्तों अलाइस कैप्सी को तीन नंबर पे प्रमोट किया जा सकता है, क्योंकि दोस्तों अलाइस कैप्सी है वो ऑस्ट्रेलिया की टीम में भी तीन नंबर पे बैटिंग करती है और डोमेस्टिक के अंदर भी टीम जो बीबीएल वगैरह खेलती है उनके अंदर भी तीन नंबर पे बैटिंग करती है। तो हाई चांस है कि अलाइस कैप्सी को तीन नंबर पे फिट किया जाएगा, मैग लेनिंग खुद पे चार नंबर पे आएगी और मैरीजेने कैप पांच नंबर पे आ सकती है। ये सिनेरियो हो सकता है। अब दोस्तों इनका बॉलिंग का थोड़ा डिकोड करें ना, तो यहाँ पे शिखा पांडे हाई चांस अपने पूरे चार ओवर करेंगी, मैरीजेने कैप हाई चांस अपने पूरे चार ओवर करेगी, आठ ओवर तो ये हो गए। राधा यादव दो से तीन ओवर की बॉलिंग कर सकती है, अगर स्पिन को मदद हुई तो पूरे चार भी कर सकती है, यानी बारह ओवर हो गए। जेस जोनासन खेलेगी तो हो सकता है तीन से चार ओवर की बॉलिंग करे, सोलह ओवर हो गए। उसके बाद दोस्तों अरुंधति रेड्डी और मीनू मानी में से जो भी खेलेगा वो बॉलिंग करेगा दो से तीन ओवर की, और पूनम यादव और तारा नोरिस में से जो भी खेलेगा वो बॉलिंग करेगा दो से तीन ओवर की। अगर हम क्रूशियल बॉलर की बात करें ना तो मैरीजेने केप अच्छी बॉलिंग ऑप्शन है, जेस जोनासन अच्छी बॉलिंग ऑप्शन है, शिखा पांडे अच्छी बॉलिंग ऑप्शन है और राधा यादव आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से इंपॉर्टेंट दिलवा सकती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो पूनम यादव है ना, ये प्लेयर एलिसे पेरी के लिए खतरा रह सकती है, right arm leg break spinner उसने पहले आउट भी किया हुआ है। अब देखो दोस्तों एक चीज और बता दूं आपको कि यहाँ पे अगर मीनू मानी खेलती है ना तो ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग में अच्छा ऑप्शन दे सकती है। अब मैं दोस्तों इसके रिकॉर्ड दिखाता हूँ। Minnu Mani right hand batsman है, ऑफ ब्रेक बॉलिंग कर लेती है। लास्ट के पांच डोमेस्टिक मैचेस की बात करें, पंद्रह रन जीरो विकेट, बारह रन चार विकेट, इकतीस रन चार विकेट, उन्नीस रन तीन विकेट, तैंतीस रन एक विकेट। और अगर ये प्लेयर खेलती है ना तो हो सकता है इसको पावर प्ले में बॉलिंग दे दी जाए और ये प्लेयर स्मृति मंधाना के लिए खतरा रह सकती है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें तो यहाँ पे जैसा अख्तर प्लेयर है, बैट्समैन है, अगर इसको मौका दिया जाता है ना इनके स्क्वाड में तो ये प्लेयर फिर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आएगी। और अगर ये टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आएगी तो इसके रिकॉर्ड देख लेते हैं। कश्मीर की प्लेयर है, पंजाब क्रिकेट क्लब से खेलती है, जैसा अख्तर राइट हैंडेड बैट्समैन है। रिकॉर्ड की बात करें लास्ट के पांच मैचों में चौरासी, छप्पन, दस, एक, चौदह, काफी अच्छे रिकॉर्ड कैरी करती है। ऐसे दोस्तों मैंने आपको हर अट्ठारह के अठारह प्लेयरों का रिकॉर्ड लिखा हुआ है कि कैसे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है कोई प्लेयर, कोई प्लेयर राइट हैंडेड बैट्समैन है, सबके बारे में सबका पांच, पिछले पांच मैचों का रिकॉर्ड लिखा हुआ है, तो आप देख सकते हो वीडियो पॉज करके, चाहे आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। अगर आपको बाद में अगर मैं एक एक का बताऊंगा तो फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक प्लेयर है टी संधू, हालांकि मैंने अभी तक इसको प्लेइंग इलेवन में नहीं रखा, लेकिन अगर खेलेगी तो काफी इंपॉर्टेंट रह सकती है। देखो दोस्तों right arm fast medium bowler है, जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, अगर खेलेगी तो पावर प्ले में बॉलिंग करने भी आ सकती है। वहीं दोस्तों दिल्ली की तरफ से विकेट कीपिंग करेगी तान्या भाटिया, लेकिन तान्या भाटिया से ज्यादा अच्छा रिकॉर्ड कैरी करती है अपना मंडल, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है।
बाकी दोस्तों हाई चांस आपको यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी। अब देखो दोस्तों शेफाली वर्मा, जेमाइमा रोड्रिग्स जिनके जो रिकॉर्ड है यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड लिखा हुआ, वीडियो पॉज करके आराम से देख सकते हो। अब मैं आप आगे डिस्कस करें तब मैं आपको डिटेल में बता दूंगा। बाकी अगर प्लेइंग इलेवन में कोई चेंज होगा तो वो चीज़ मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। अब दोस्तों हम कर लेते हैं प्लेयर कंपैरिजन, और प्लेयर कंपैरिजन करने का दोस्तों हमारा मकसद रहेगा कि हम एक अच्छी टीम बना पाए। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन के बारे में। विकेट कीपर में दोस्तों हमारे पास है ऋचा घोष, काफी अच्छी बैट्समैन है, इकतीस चौवालीस सैंतालीस जीरो चौदह रन बनाए लास्ट के पांच मैचों के अंदर। इंद्राणी रॉय अट्ठाईस ग्यारह इकतीस छब्बीस रन है। तानिया भाटिया राइट हैंडेड बैट्समैन है, तिरपन मैच खेले अपनी कैरियर में, नौ पॉइंट जीरो पाँच का एवरेज है। तानिया भाटिया से अच्छा रिकॉर्ड कैरी करती है अर्पणा मंडल, बाईस चौबीस आठ तेरह लास्ट के पांच मैचों में। अगर सेफ ऑप्शन की बात करें, first choice for sure Richa Ghosh रहने वाली है, 99% ऑफ टीम के अंदर आप इसको ले सकते हो, क्योंकि अगर ये फ्लॉप होती है ना फिर दूसरा ऑप्शन इंद्राणी रॉय आता है, उसके बाद दोस्तों अर्पणा मंडल और तानिया भाटिया में इसको एक आ सकती है, लेकिन मैं अभी के लिए ऋचा घोष के साथ ही जाने वाला हूं इस मैच के अंदर। उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं बैट्समैन के बारे में। बैट्समैन दोस्तों हमारे पास बेंगलोर की तरफ से स्मृति मंधाना, लास्ट के अगर हम बात करें दोस्तों पांच मैच की, दस रन बावन रन सतासी रन दो रन। लेकिन दोस्तों इस प्लेयर को एक मानी म्यूनी नाम की एक प्लेयर है जिससे खतरा रह सकता है, जो कि ऑफ ब्रेक बॉलर ठीक ठाक बॉलिंग कर लेती है। हैदर नाइट दोस्तों राइट हैंड बैट्समैन है, लास्ट में काफी अच्छी रिकॉर्ड कैरी करती है, इंग्लैंड की प्लेयर है, तीन नंबर पर बैटिंग करने भी आ सकती है। सोफी डिवाइन दोस्तों अगर ओपनिंग करने आएगी तो काफी इंपॉर्टेंट रह सकती है। एरिन ब्रन अगर खेलती है दोस्तों, जिसका ओडीआई डोमेस्टिक रिकॉर्ड काफी अच्छा है, चौहत्तर रन पंद्रह रन तेईस रन एक विकेट सतासी रन एक दस रन। वहीं दोस्तों दिशा कसट है, right handed batsman, off break bowling कर लेती है, एक फिफ्टी लगाई है लास्ट के पांच मैचों में, एक मैच में तीन विकेट भी लिए, ओडीआई मैच खेली थी डोमेस्टिक की तरफ से। मैग लेनिंग अड़तालीस उनचास लास्ट के पांच मैचों में दो ये हाई स्कोरिंग मैच है, तीन मैचों में फ्लॉप थी। जेमाइमा रोड्रिग्स तिरपन एक तेरह उन्नीस तैंतालीस लास्ट के पांच मैचों में। अलाइस कैप्सी ये प्लेयर थोड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रह सकती है, तीन नंबर बैटिंग भी करने आ सकती है, लास्ट के पांच मैचों में तेरह इक्यावन तीन छः जीरो। हालांकि दोस्तों तीन नंबर बैटिंग करने आएगी तो बैटिंग से फोड़ सकती है प्लेयर। लोरा हैरिस या लोरा कमिंस की बात करें तो राइट हैंडेड बैट्समैन है, फास्ट मीडियम बॉलिंग भी कर लेती है, सड़सठ दो नौ छत्तीस पचास रन लास्ट के पांच मैचों में। जसिका अख्तर अगर ये प्लेयर खेलती है ना तो ये प्लेयर भी आपके लिए डिफेंस क्रिएटर रह सकती है, चौरासी छप्पन दस एक चौदह लास्ट के पांच मैचों में, और ये प्लेयर पावर हिटर है। उसके बाद दोस्तों अगर हम सेफ ऑप्शन की बात करें, first choice Smriti Mandhana, second choice Heather Knight, third choice Meg Lanning और फोर्थ चॉइस अलाइस कैप्सी और फिफ्थ चॉइस जमाइमा रोड्रिग्स। ये पांच प्लेयर मेरे को सेफ दिख रहे हैं। यहाँ पे एक रिस्की ग्रैंड लीग की पिक चूज कर सकते हो आप सोफी डिवाइन को, अगर ओपनिंग करने आए तो आप अपनी टीम में ले सकते हो, ये थोड़ा डिफरेंस क्रिएट रह सकती है। उसके बाद दोस्तों अगर मैग लेनिंग चार नंबर पे खुद को प्रमोट करे ना तो आप मैग लेनिंग को छोड़ के जमाइमा रोड्रिग्स और अलाइस कैप्सी के साथ जा सकते हो। और अगर अलाइस कैप्सी को पांच नंबर पर प्रमोट किया जाए ना, मतलब बैटिंग और राइज अप टॉस होने के बाद, तो अगर अलाइस कैप्सी को पांच नंबर पर शो किया जाए फिर आप मैग लेनिंग के साथ जा सकते हो, आप एक चेंज ये कर सकते हो, बाकी ये सेफ है। ग्रैंड लीग की अगर हम बात करें, अगर यहाँ पे मान लीजिए जैसा अख्तर खेलती है तो आप इन पांचों में से किसी एक का रिस्क लेके जैसा अख्तर को ले सकते हो, या ये यहाँ पे एरिन बन खेलती है तो ये बैटिंग से काफी कमाल कर सकती है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे रह सकता है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं ऑलराउंडर के बारे में। ऑलराउंडर दोस्तों हमारे पास बेंगलोर की तरफ से Ellyse Perry right handed batsman है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कर लेती है। लास्ट के पांच मैचों में एक विकेट, ग्यारह रन एक विकेट, दो रन जीरो विकेट, सात run zero wicket. Dan Week निक्रैक है, right arm leg break bowling कर लेती है, लास्ट में इतना अच्छा रिकॉर्ड कोई कैरी नहीं करती है। उसका दोस्तों हमारे पास है Poona Nana Sahib, right handed batsman है, right arm leg break bowling कर लेती है, एक परफेक्ट ऑलराउंडर के रूप में देखी जा सकती है। और अगर दोस्तों कोई मतलब जो प्लेयर होते हैं ना, जो डोमेस्टिक प्लेयर जो छाते हैं बाद में जाके, तो ये उनमें से एक प्लेयर रह सकती है। Kanika Ahuja left hand batsman, off break bowling कर लेती है, ठीक ठाक रिकॉर्ड कैरी करती है। शोभना आशा ये भी ठीक ठाक रिकॉर्ड कैरी करती है। वहीं दोस्तों दिल्ली की तरफ से मैरिजन कैप काफी अच्छे प्लेयर, आपको पता है इसके बारे में। शेफाली वर्मा को कोई इंट्रोडक्शन देने की जरूरत ही नहीं है। मानी मुनी ये प्लेयर थोड़ी इंपॉर्टेंट रह सकती है, ऑफ ब्रेक बॉलर है। लास्ट के पांच मैचों में पंद्रह रन जीरो विकेट, बारह रन चार विकेट, इकतीस रन चार विकेट, उन्नीस रन तीन विकेट, तैंतीस रन एक विकेट। अगर दोस्तों हम सेफ ऑप्शन की बात करें, first choice Ellyse Perry, second choice Marizanne Kapp, third choice Shafali Verma. तीन तो ये हो गए सेफ जो आप स्मॉल लीग के अंदर लेने लेने वाले हो। चौथा ऑप्शन क्या होगा, मानी मुनी और पूनम नाना साहिब में से कोई एक हो सकता है अगर आप चार ऑलराउंडर के साथ जाना चाहो। अगर आप रिस्क किस पे ले सकते हो, आप शेफाली वर्मा पर रिस्क ले सकते हो। शेफाली वर्मा पर रिस्क कैसे ले सकते हो, एक तो ये ओपनिंग करने आएगी तो स्टार्टिंग में हो सकता है मारने के चक्कर में जल्दी आउट हो जाए, दूसरा बॉलिंग थोड़ी कम करती है। तो अगर आप यहाँ पे मानी मुनी या पूनम नाना साहिब में से किसी को लेना चाहो ना तो आप इस पे रिस्क ले सकते हो, लेकिन रिस्क आपका होगा वो आप सोच लेना। मेरे हिसाब से तो अलीसा पेरी, मेरिजन कैप, शेफाली वर्मा तीनों सेफ है, और पूनम नाना साहिब और मानी मुनी मिनी इनके रिकॉर्ड काफ़ी अच्छी है, या फिर कनिका आहूजा की रिकॉर्ड भी ठीक है, ये चीज़ आप देख लीजिए। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बॉलिंग के बारे में। बॉलिंग में दोस्तों हमारे पास बेंगलोर की तरफ से मेगन शूट लास्ट के पांचों के पांचों मैच में विकेट निकाली है। Renuka Singh Thakur right arm fast medium bowling करती है, लास्ट के पांच में से तीन मैचों में विकेट निकाली है और एक मैच में तो पांच विकेट भी निकाली है। Sahana Panwar left arm orthodox bowler है, लास्ट के पांच मैचों की बात करें तो एक मैच को छोड़ दो तो हर मैच में विकेट निकाली है। Komal Zanzad left arm fast medium bowler है, लास्ट के पांच में से दो ही मैचों में विकेट निकाली है। S Patil right arm off break bowling कर लेती है, ये प्लेयर दोस्तों लास्ट के पांचों के पांचों मैचों में विकेट निकाली है। Preeti Bose left arm orthodox bowling कर लेती है, इतना कोई खास परफॉर्मेंस दिख नहीं रहा रिसेंट में। वहीं दोस्तों हमारे पास दिल्ली की तरफ से Jess Jonassen left arm orthodox bowling करती है, लास्ट के पांच में से चार मैचों में विकेट निकाली है। Radha Yadav left arm orthodox bowler है, लास्ट के पांच में से तीन मैचों में विकेट निकाली है। Shikha Pandey right arm fast medium bowling कर लेती है। Arundhati Reddy right arm fast medium bowling कर लेती है, लेकिन रिसेंट रिकॉर्ड इतना अच्छा है नहीं, एक मैच में तीन विकेट, उससे पहले फ्लॉप है। लेकिन टी संधू का रिकॉर्ड काफी अच्छा है, लास्ट के पांच में से चार मैचों में कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस है। Tara Norris left arm fast medium bowler है, लास्ट के पांच में से चार मैचों में विकेट निकाली है। और पी यादव ने लास्ट के चार मैचों में से दो मैचों में विकेट निकाली। अगर दोस्तों सेफ ऑप्शन की बात करें, फर्स्ट चॉइस है मेगन स्कट यहाँ से, सेकंड चॉइस है यहाँ पे रेणुका सिंह ठाकुर, थर्ड चॉइस है जेस जोनासन, फोर्थ चॉइस आप राधा यादव और शिखा पांडे में से किसी एक के साथ जा सकते हो। अगर आप ज़्यादा बैट्समैन की टीम बना रहे हो तो आप Megan Schutt, Renuka Singh Thakur, Jess Jonassen इन तीनों के साथ भी जा सकते हो। ग्रैंड लीग की अगर हम बात करें दोस्तों तो आपके लिए ग्रैंड लीग के अंदर अगर एस पाटिल खेलेगी तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकती है। Sahana Panwar left arm orthodox spinner है, ये ग्रैंड लीग में डिफरेंस क्रिएटर रह सकती है। और या फिर दोस्तों यहाँ पे आपके लिए ग्रैंड लीग में टी संधू डिफरेंस क्रिएटर रह सकती है, तारा नॉरिस डिफरेंस क्रिएटर रह सकती है।
अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम और टिप्स की। देखो दोस्तों सबसे पहले तो मैंने बल्लेबाजी की टीम बनाई है, आगे हम ग्रैंड लीग की टीम आगे देखेंगे जो मैं आपके लिए बनाने वाला हूँ। इसमें मैंने विकेट कीपर में लिया रिचा घोष को, बैटिंग में लिया Jemimah Rodrigues, Meg Lanning, Heather Knight और स्मृति मंधाना को, ऑलराउंडर में लिया शेफाली वर्मा, एम कैप और अलीसे पेरी को, बॉलिंग में लिया जैस जोनासन, रेणुका सिंह ठाकुर और मेगन स्कट को। अब देखो दोस्तों ये बिल्कुल सेफ टीम बनाई है, एक चेंज हो सकता है, सोफी डिवाइन को चाहो तो मौका दे सकते हो अगर इनमें से किसी को ड्रॉप करो तो, या फिर यहाँ पे दोस्तों एक अलाइस कैप्सी को मौका दिया जा सकता है। ये दो प्लेयर है जिसमें मेरा अलाइस कैप्सी के प्रति ज़्यादा झुकाव है, शायद मैं मैग लेनिंग या रोड्रिक्यूज की जगह अलाइस कैप्सी पे वो ज़्यादा ट्रस्ट दिखा दूँ, ये देखने वाली बात होगी। कैप्टन की अगर हम बात करें, देखो दोस्तों एलिसे पेरी सेफ कैप्टन है, Marizanne Kapp safe vice captain है, बिल्कुल क्लियर है। Ellyse Perry, Marizanne Kapp in small league. Grand league की अभी हम बात कर लेते हैं, उससे पहले Ballebaazi आपको डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। अब अब देखो दोस्तों मैंने आपके लिए ग्रैंड लीग की टीम बनाई है, मेगा ग्रैंड लीग, जिसके अंदर मैंने विकेट कीपर में लिया रिचा घोष को, बैटिंग में लिया Heather Knight, Smriti Mandhana, Jemimah Rodrigues और एलाइस कैप्सी को, ऑलराउंडर में लिया Ellyse Perry, Marizanne Kapp, Shafali Verma और पूनम नाना साहिब को, और उसके बाद दोस्तों बॉलिंग में लिया जेस जोनासन और मेगन स्कट को। मैंने दोस्तों यहाँ पे रेणुका सिंह ठाकुर को ड्रॉप किया जो कि मोस्ट प्रोबेबली पावर प्ले में बॉलिंग करनी आएगी, और मैंने सामने वाली टीम जो हमारी है दिल्ली की, उसकी रोड्रिग्यूज ले ली, अलाइस कैप्सी ले ली और वर्मा ले ली, तीनों टॉप ऑर्डर के बैट्समैन ले ली। और मैंने यहाँ पे मैग लेनिंग को ड्रॉप करने का रिस्क लिया है क्योंकि दोस्तों ग्यारह ही प्लेयर चूज कर सकते हैं तो किसी किसी को ड्रॉप करना पड़ेगा। एक डिफरेंशियल प्लेयर चूज किया है पूनम नाना साहिब, अगर आप चाहो तो आप इसकी जगह सेफ ऑप्शन ले सकते हो मैग लेनिंग या फिर रेणुका सिंह ठाकुर, लेकिन, लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़ा रिस्क लिया है। अगर दोस्तों हम बात करें कैप्टन वाइस कैप्टनसी की, देखो दोस्तों यहाँ पे कैप्टन में एलिसे पेरी, मेरीजने कैप बिल्कुल सेफ है एज पर रिकॉर्ड देखें तो। उसके बाद दोस्तों ग्रैंड लीग के अंदर मंधाना थोड़ा रिस्की ऑप्शन है लेकिन ट्राई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके लिए जेस जोनासन थोड़ा एक अच्छा ऑप्शन रह सकती है, इसको भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे अलीसे पेरी और मेरीजने कैप के साथ ही जाने वाला हूँ इस मैच के अंदर। बाकी दोस्तों जो फाइनल टीम होगी और अपडेट होगी वो टेलीग्राम पे मिलेगी। तो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से Royal Challengers Bangalore women versus Delhi Capital women के बीच होने वाले मैच की मैच प्रेडिक्शन, पिच रिपोर्ट और प्लेइंग इलेवन। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।